Hello friends, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का pkeducationcore पर। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को देखेंगे, इंडिया के मैप में सिक्किम के बारे में समझेंगे। सिक्किम में क्या-क्या भौगोलिक भौगोलिक दशाएं हैं, क्या-क्या राजनीतिक हैं और क्यों ये देश में एक बहुत महत्वपूर्ण राज्य का दर्जा है। विशेष राज्य का दर्जा मैंने नहीं बोला है, बहुत ही महत्वपूर्ण और विविधता कई तरीके की यहाँ पर देखी जाती हैं। उन सभी को एक एक करके पॉइंट्स में आज हम समझेंगे और देखेंगे पूरा सिक्किम में क्या-क्या है। तो बिना देर किए हम शुरू करते हैं अपने टॉपिक को और हम देखते हैं कि सिक्किम में क्या है। Sikkim is a state in north east India. कहाँ की स्टेट है? यह है northeast India की एक स्टेट है। इसकी कैपिटल है गैंगटोक। ठीक है, अब देखते हैं, देखिए जैसा कि आप मैप में देख पा रहे हैं सिक्किम कैसा है। सिक्किम देखिए अंगूठे के आकार का छोटा सा दिख रहा होगा आपको, ये सिक्किम है। यहाँ पर क्या है, ये देखिए यहाँ पर नेपाल है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भूटान है। और यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो ये थोड़ा सा आपको इधर की तरफ दिखेगा, ये वेस्ट बंगाल है। तो कितने देशों से इसके, कितने देशों से और कितने राज्यों से इसकी सीमाएं मिलती हैं, उन सभी को भी हम देखेंगे। बाकी आप ये पूरा मैप इंडिया का देख ही रहे हैं। तो नॉर्थ ईस्ट की स्टेट आपको पता है ये सारी की सारी, जिसे हम सेवन सिस्टर्स, और इसमें अब सिक्किम भी ऐड हो गया है, तो इसको देखते हैं। चलिए आगे हम शुरू करते हैं सिक्किम के बारे में क्या-क्या महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं। ये इसलिए नहीं है कि सिर्फ मैं आपको बता रही हूँ, एग्जाम में यहाँ से बहुत बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जनरली क्या होता है कि नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट है वो थोड़े से नाम उनके डिफरेंस होते हैं, डिफरेंट होते हैं, तो हम इन टॉपिक को कम समझते हैं। और अगर आप इन्हें कम समझेंगे तो यहाँ की संस्कृति, यहाँ की राजनीति, यहाँ की जो और विरासत या धरोहर चीज़ें हैं उनको आप अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए मैंने यहाँ की एक एक स्टेट को मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी और आपको देखिएगा बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आज हम देखते हैं सिक्किम के बारे में पूरा पूरा समझने की कोशिश करते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लेना, वीडियो अगर देख रहे हो आपको अच्छा लगे तो Like कर दीजिएगा। देखते हैं क्या है सिक्किम। जो शब्द है, शब्द का सर्वमान्य स्रोत लिम्बू भाषा शब्दों से सु अर्थात नवीन तथा खिम अर्थात महल या इसका मतलब घर होता है, जो कि प्रदेश के पहले राजा फुनसोक नामग्याल के द्वारा बनाए गए महल का संकेत है और इसी को जोड़कर सिक्किम बनाया गया है। तो आपको ये बात समझ में आई सिक्किम का नाम किस तरीके से रखा गया। और महत्वपूर्ण बात, तिब्बती भाषा में सिक्किम को चावल की घाटी कहा जाता है। ये चीज़ एग्जाम में पूछी जा सकती है और पूछी भी गई है कई बार एग्जामों में। तिब्बती भाषा में सिक्किम को क्या कहा जाता है? चावल की घाटी कहा जाता है। अब देखते हैं और चीज़ें क्या हैं।
सिक्किम भारत के पूर्वोत्तर भाग में कहाँ पर स्थित है? ये पूर्वोत्तर भाग में स्थित है ना। पूर्वोत्तर भाग में स्थित एक पर्वतीय राज्य है। कैसा राज्य है? पर्वतीय राज्य है। इसका आकार जो है वो एक अंगूठे के जैसा है। देखिए कई बार क्या होता है ना, स्टेटमेंट में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और किसी स्टेट की आपको कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन दे देंगे कि उसका आकार सपोज करिए जैसे दे दिया अंगूठे के तरीके का है, पूर्वोत्तर भाग में स्थित है और उसकी राजधानी ये है। इन चार स्टेटमेंट में से आप बताइए कौन से स्टेटमेंट सही हैं किसी राज्य के बारे में। हो सकता है ऑप्शन में सिक्किम भी दिया हो या अरुणाचल प्रदेश दिया हो, मणिपुर दिया हो, मेघालय दिया हो। तो अगर आपको पता होंगी ना कुछ कुछ चीज़ें तो आप उनको रिलेट कर पाएंगे। इससे लगे हुए राज्य हैं दक्षिण पूर्व में भूटान। अगर बात करें तो दक्षिण पूर्व में कौन है? भूटान है। और पश्चिम में नेपाल है। पश्चिम में क्या है? नेपाल है। और अगर बात करें चीन के तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र में उत्तर पूर्वी हिस्से, कौन से? उत्तर पूर्वी हिस्से में अगर देखेंगे तो यहाँ पर, और दक्षिण में, दक्षिण की अगर हम बात करें तो पश्चिम बंगाल से ये घिरा हुआ है। आपको समझ में आ गई ना कि सिक्किम को कितनी जगहों से घेर रखा है, कौन-कौन से राज्य या देश हैं जो इसकी बाउंड्री साझा कर रहे हैं। सुंदर पहाड़, गहरी घाटियां और जैव विविधता पर्यटकों के लिए सिक्किम को एक बहुत ही सुंदर और पसंदीदा स्थान बना सकती हैं। जैसे कि अगर हम कश्मीर की बात करें तो वहाँ पर क्या है, सुंदरता ही तो बहुत ज़्यादा है, तभी तो लोग वहाँ पे टूरिज़्म वगैरह प्रेफर करते हैं, लोग जाने के लिए वहाँ देखना चाहते हैं। केरला को आप देख लीजिए, लोग वहाँ पर जाना घूमना चाहते हैं। तो जहाँ पर जैव विविधता होगी, जहाँ पर सुंदर पहाड़ होंगे, सुंदर घाटियाँ होंगी, सुंदर हाँ वृक्ष, वनस्पति, ये सारी चीज़ें होंगी, ये जो दृश्य होते हैं ये देखने में बहुत ही मनमोहक लगते हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है कि ये बहुत पसंदीदा स्थल होते हैं। सिक्किम का जो नाम है, सिक्किम नाम ग्याल राजतंत्र द्वारा शासित एक स्वतंत्र राज्य था, परंतु ये इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री है, इसके बारे में भी हम देख रहे हैं। परंतु प्रशासनिक समस्याओं के चलते तथा भारत से विलय के जनमत संग्रह के कारण 1975 में एक जनमत संग्रह के अनुसार भारत में ये विलीन हो गया था। बहुत बार ये पूछा जाता है कि सिक्किम भारत में कब मिला था, तो 1975 में ये मिला था। उसी जनमत संग्रह के पश्चात राजतंत्र का अंत और भारतीय संविधान की नियम प्रणाली के ढांचे में इसका उदय हुआ था, प्रजातंत्र का। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है और ये इसका सबसे बड़ा शहर भी है। शिवालिक की जो पहाड़ियां हैं उनकी अगर ऊंचाई की बात करें पाँच सौ पा-, पा-, पाँच हज़ार पाँच सौ फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ की जो सबसे सुंदर कंचनजंगा है वो भी यहीं पर है। कहाँ पर है? और यह दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पर्वत है। ये भी पूछा जाता है कि सुंदर ये कंचनजंगा है वो कहाँ पर है, तो वो कहाँ पर है? सिक्किम में है और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पर्वत भी है। ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और एग्जाम में खूब पूछा गया है। सिक्किम के उत्तरी पश्चिमी भाग में नेपाल की सीमा पर स्थित है।
सिक्किम की जनसंख्या भारत के जो राज्य हैं उनमें क्या है, न्यूनतम है और क्षेत्रफल अगर बात करते हैं तो गोवा के बाद दूसरे नंबर पर आता है। इसका आकार छोटा होने के बाद भी यह भौगोलिक दृष्टि से काफ़ी विविधतापूर्ण है। हिंदू तथा ब्रजयान बौद्ध धर्म सिक्किम के प्रमुख धर्म है। जो सिक्किम है यहाँ पर क्या बौद्ध, इनके जो प्रमुख धर्म है वो यही है, हिंदू तथा ब्रजयान बौद्ध। अंग्रेजी, गोरखा खस भाषा, लेप्चा, भूटिया, लिम्बू तथा हिंदी आधिकारिक भाषाएं हैं। ये जो है ना लेप्चा, भूटिया, लिम्बू, ये कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं कि ये भाषाएं कहाँ की हैं, या फिर आपको एक भाषा कोई दे देंगे और पूछते हैं कि ये भाषा किस राज्य से संबंधित है। थोड़ा सा इसके इतिहास के बारे में भी जान लेते हैं। हालांकि इतिहास से संबंधित इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चंस नहीं आएंगे, लेकिन अपनी जानकारी के लिए थोड़ा सा हम सिक्किम के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो देखते हैं, बौद्ध भिक्षु गुरु रिनपोचे का आठवीं सदी में सिक्किम दौरा यहाँ से संबंधित सबसे प्राचीन विवरण है और उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार भी किया था। मान्यता के अनुसार चौदहवीं सदी में खिए बुमसा पूर्वी तिब्बत में खाम के मियक महल के एक राजकुमार को एक रात दैवीय दृष्टि के अनुसार दक्षिण की ओर जाने का आदेश मिला। इनके ही वंशज जो थे उन्होंने सिक्किम में राजतंत्र की स्थापना की। 1642 ईस्वी में खे के पांचवें वंशज फुंगसोंग नामग्याल को तीन बौद्ध भिक्षु जो उत्तर उत्तर पूर्व तथा दक्षिण से आए थे, कहाँ से? उत्तर से, पूर्व से और दक्षिण से आए थे, द्वारा युक्सोम में सिक्किम का प्रथम चौंग्याल राजा घोषित किया गया। इस प्रकार सिक्किम में राजतंत्र का प्रारंभ हुआ था। फुनसोंग नामग्याल के पुत्र तेनसुंग नामग्याल ने उनके पश्चात 1670 में कार्यभार संभाला। तेनसुंग ने राजधानी को युक्सोम से रबदेंस्ते स्थानांतरित कर दिया। सन 1700 में भूटान में चोंग्याल की अर्ध बहन, जिसे राजगद्दी से वंचित कर दिया गया था, के द्वारा सिक्किम पर आक्रमण किया गया। ये हम सभी जानते हैं कि जो देश होते हैं या जो राज्य होते हैं उन पर हमेशा राजगद्दी के लिए पहले क्या आक्रमण ही चलते रहते थे। तिब्बतियों की सहायता से चोंग्याल को पुनः राजगद्दी सौंप दी गई, लेकिन 1717 और 1733 के बीच सिक्किम को नेपाल तथा भूटान के अनेक आक्रमणों का सामना करना पड़ा, जिसके कारण रबदेंस्ते का अंततः अंततः पतन हो गया। अब देखते हैं 1791 में चीन ने सिक्किम की मदद के लिए और तिब्बत को गोरखा से बचाने के लिए अपनी सेना भेज दी। चीन की हमेशा विस्तारवादी नीतियां रहती है, जहां पर भी वो देखता था कि यहाँ पे कुछ हम ले सकते हैं अपने हिसाब से, वो हमेशा वहाँ पर अग्रसर रहता है। आज की डेट में भी देखेंगे तो भी वो भारत के लिए कुछ अच्छा नहीं है, हमेशा कोई अपनी विस्तारवादी नीतियों को ही आगे बढ़ाने का प्रयास करता रहता है। नेपाल की हार के पश्चात सिक्किम किंग वंश का भाग बन गया।
पड़ोसी देश भारत में ब्रितानी राज्य आने के बाद सिक्किम ने अपने प्रमुख दुश्मन नेपाल के विरुद्ध उससे हाथ मिला लिया। नेपाल ने सिक्किम पर आक्रमण किया एवं तराई समेत काफ़ी सारे क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। इसकी वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, नेपाल पर चढ़ाई कर दी और जिसका परिणाम क्या हुआ, गोरखा युद्ध रहा, जिसका परिणाम 1814 का गोरखा युद्ध। 1947 में एक लोकप्रिय मत द्वारा सिक्किम का भारत में विलय को अस्वीकार कर दिया गया और तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने सिक्किम को संरक्षित राज्य का दर्जा प्रदान किया। इसके तहत भारत सिक्किम का संरक्षक हुआ। सिक्किम के विदेशी राजनयिक अथवा संपर्क संबंधी विषयों की जिम्मेदारी भारत ने संभाल ली। ये सिक्किम के बारे में वो पॉइंट थे महत्वपूर्ण जो किस तरीके से सिक्किम भारत में मिला और सिक्किम के बारे में थोड़ा बहुत मैंने बताया कि किस तरीके से उसका गठन हुआ और भारत में कब मिला, क्या-क्या उसने परेशानियों का सामना किया, किस तरीके से उस पर युद्ध हुए और किस तरीके से उसने आपको बचाया। अब आगे वाले वीडियो में सिक्किम के बारे में और जानेंगे, वहाँ की धरोहर क्या है, खान पान क्या है, रहन सहन क्या है, वहाँ की संस्कृति क्या है, वहाँ की विरासतें क्या है, क्या है, उनके बारे में देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, ज़रूर देखिएगा उसको, उसमें भी आपको बहुत मज़ा आएगा। तो ये पूरा वीडियो था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया सिक्किम के बारे में, सिक्किम के बारे में बताया कि सिक्किम कैसा राज्य है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं आप हमेशा हमसे जुड़े रहें। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।